आज हम बात करने जा रहे हैं relationship को लेकर relationship एक contract का होता है एक non contract आज कल की जो generation है वो सिर्फ शादी में बलीब नहीं कर रहे ही living relationship also moving on आज कर दोस्तो मेरा नाम है Dr. G.D. भागव और मैं present करता हूँ अपने चैनल को Our Brain, Our Life आज हम बात करने जा रहे हैं relationship को लेकर relationship एक contract का होता है एक non contract इसे non contractual भी होते हैं अब इसमें फरक क्या है आज कल की जो generation है वो सिर्फ शादी में बलीब नहीं कर रहे ही living relationship also moving on तो relationship तो दोनों जगह निबानी पड़ेगी आपको living में भी और marriage में भी दोनों में फरक क्या है सिर्फ एक ही फरक है कि एक के अंदर legal parameter भी एंटर हो जाता है जिसे government भी एंटर हो जाती है कुछ ऐसा relative भी एंटर हो जाती है और आपको पूरे documentation पूरे करने पड़ते हैं दूसरे वाले में आपको documentation पूरे नहीं करने पड़ते हैं पड़ वो relationship तूट जाए या marriage तूट जाए दोनों ही relationship में जो भी break up होता है तो painful होता है ये तो मानेंगे आप दूसरा अगर वो painful है तो कभी कभी हमें ये भी पता चलता है या हमें ऐसा feel होता है अरे हमें तो पता ही नहीं लगा अगर हमें पता होता तो हम ये relationship को तूट नहीं में देते हैं ये तो अचाना की तूट गया तो दोस्तों ऐसा होता नहीं आज मैं आपको तीन parameter बताने जा रहा हूँ और उन तीन parameter के भी पांच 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 पताने जा रहा हूँ तो वीडियो लंबा हो जाएगा तो हम इस वीडियो को तीन पार्ट में बताएंगे आज हम पहले पार्ट की बात करेंगे नेक्स वीडियो में उससे अगले पार्ट की तो अब 3 part पहले हमें समझने की जूरुत है कि कौन से हैं और फिर समझने की जूरुत है उनके 5 point कोन से हैं तो अगर हमें वो 3 part पता हों तो हम relationship को break होने में जो process है, उस को cut short करके relationship को continue करसकते हैं व्रेकप की तरफ नहीं रेजान देंगे यह वैसे ही है, «-Car का पहला पया गया खाई में, दूसरा गया और उसके बात कार चलिए ही». तो हमें यह समझने की जौडत है कि हम पहला पया ही जैसे ही भी हो खाई की तरफ टच करें, वहीं ब्रेक मार लें और उसे बाहर आ जाएं, चलते हैं जरने पर और अभी तक आपने हमारा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं कहा है तो चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि हम और आप जुड़े रहेंगे चलते हैं तो पहला हमें यह समझने की जोड़त है कोई भी रिलेशनशिप ब्रेक अप कैसे होता है तो उसमें तीन बड़े परामिटर है पहला परामिटर बिहेवियर के अंदर जो इंपक्ट डालता है इमोशनल ब्रेक अप यह हम कह सकते हैं इमोशनल डेटैच्मेंट पहला पाइंट है दूसरा है डिप्रेस्ट रिलेशनशिप में वो गनवर्ट हो जाता है और तीसरा जो ह डिप्रेशन के बाद हमें थौट आते हैं नेक्टि थौट बहुत जदा आने लगते हैं और वो जो नेक्टि थौट्स हैं उसमें वो रिलेशनशिप थौट्स को इंप्लिमेंट करने लगता है और जैसे ही थौट्स हम इंप्लिमेंट करते हैं तो प्रेक अप हो जाता है और उसके बाद अगर हम बोलते हैं कि हमें तो पता नहीं था, तो सिरफ यकीन मानिए आपका इग्नोरेंस था और कुछ नहीं था. और कभी-कभी हम जबरदस्ती के इग्नोरेंस मोड़ बना देते हैं. हमें नहीं पता था, हमें तो ऐसा पता होता हम सुधार लेते, हम किसी से पूछ लेते, हम कंसर्ट कर लेते. आप सब जानते हुए अगर कंसर्ट नहीं कर रहें, किसी से नहीं पूछ रहें, तो सिवाए इग्नोरेंस के कुछ भी है. तो चलते हैं, सबसे पहला emotional detachment होता है, वो क्या होता है, किन कार्मों से होता है तो पहला emotional detachment का point है, behavioral difference जब भी हम किसी के साथ रहते हैं और अलग में नहीं नहीं मिलते हैं तो दोनों के span of time अलग लग होते हैं एक में हम कुछ घंटों के लिए मिलते हैं, एक में हम पूरे दिन, रात उसके साथ रहते हैं तो behavioral difference होने में हमें तीन बड़ी चीजों को note करना चाहिए अगर ये तीन चीजें आपकी 60-40 की ratio तक भी मिल जाएगी तो वो relationship कभी break नहीं होगा, मिरसे आप guarantee लेकी से क्या क्या है पहली, interest क्या क्या है अब कहते हैं जो लड़के होते हैं उनको क्या देखना पसंद है cricket match, लड़कें उनको कोई interest नहीं, उनने पता हैं यह ball run क्या होता है ठीक है, उनको बड़े वो रोने वाले जो serial आते हैं वो बड़े पसंद है लड़ाई लगड़े, बहुत बहुत पसंद है जो आज कर चल रहा है ठीक है, ऐसे से serial बहुत पसंद है हो सकता लड़कों को इंटरस्ट ना हो, उनको knowledgeable discovery देखने में मज़ा आता हो कौन बनेगा क्रोड़ बती में कोशन चोंग, कौन बनेगा क्रोड़ पती में हो सकता लड़कियों कोई पसंद आता हो तो मैचिंग हो जाएगी बस यही मैं आपको example देना चाहता था आप समझिए आपका जो counterpart है, उसके क्या interest है और वो interest कुछ आपको पसंद होंगे, कुछ आपको पसंद नहीं होंगे, बट उनको मैच करने ही कुशिट करें 60-40 की ratio तक लिए लिए, 100% तो मैच नहीं होगा, 60-40, कुछ आप जुकेंगे, कुछ वो जुकेगा, चलेगा, अगर वो 80-20, 90-100 रहेगा, 90-10 रहेगा, तो समझिए आपका relationship stake पे हमीशा ही रहेगा और यह चीज़ें आप जब रहने लग जाते हो साथ में, एक living में रो या marriage में रो तब आपको बहुत ज़्यादा पता देखती हैं, तो आपको पहला चेक करना है, इंटरस्ट कैसे हैं, आपके कैसे हैं, और आपके counterpart के कैसे हैं, और उन दोनों को आपने क्या करना है, 60-40 के और खुद ले आओ, तो बहुत अच्छा, नहीं तो हमारे जैसे लोग advisor हैं आपके पास, बहुत सारे psychologist हैं, जो भी हो, उनसे मिली है, और आप advice कर देगा, तो पहला interest, second, दूसरा, values, यह थोड़ा critical है, क्योंकि values बहुत ही deep होती है, यह जब आप पैदा होते हो, आपके parents देता है, तो values को हिलाना बड़ा मुश्किक हो जाता है, minor जो changes कर सकते हैं, तो सिवाए subconscious mind के आप values को चैन नहीं कर सकते हैं, जबकि subconscious में जाके कुछ changes कर सकते हैं, तो अगर आप भी basic values नहीं मिलती हैं, तो वो relationship कभी ना कभी state पे रहेगा, कोई भी basic value हो सकते हैं, जैसे आप मूर्ती पुझा करते हैं, छोटा example देता हूं, दूसरा आदम मूर्ती पुझा नहीं करता है, हमें देखने पे सुने में कोई फरक नहीं लगता, हमें लगता है, क्या है, मैं पुझा करता है, जैसे इतना ही तो फरक है, या आप को ये सिखाए गया है, rigidity में, again I am using the word rigidity में कि नौन भैज को हाथ नहीं लगाना, खाना तो बहुत दूर की बात है, और दूसरा आदमी नौन भैज खा रहा है, तो आपके लगता है कोई बात नहीं, I can adjust, तब तो हम क्या होता है, ड्रीम्स में होते हैं, लेकिन आपका भी भी किसी बड़े एस्ट के परसं से 30, 40, 45, 50 एस्ट की लेडिस से, जाइंट से बात करिए, तो उनके घर का ख्लेश का आधारीजन ही है, सादा दिन पीता रहता है, सादा दिन नौन भैज खाता है, मैं तो उस बर्तन को हाथ मिने लगाती, मैंने तो चुले भी दो बना दिया हैं, क्योंकि वो स्टेज में हैं कि अब सेपरेशन नहीं हो सकते हैं, बच्चों भी शादियां होगी हैं, तो बहुत रेर केस होता है, तो आप समझने की कोशिच करिए, जो आपकी वैल्यूज हैं, वो मिलनी चाहें, जो आपके रिलीजन्स हैं, उनकी जो वैल्यूज आपने अंदर ली हैं, वो मिलनी चाहें, जो भी रिलीजन्स भी वैल्यूज देते हैं आपको, और आपने वो वैल्यूज अगर डीप्ली अडॉप्ट की हैं, तो प्लीज, दूसरे counterpart को अच्छे से चेक कर लीजे, वो कितना भी अच्छा हो अगर वो values नहीं मिल रही है तो आप में differences रहेंगे ठीक है, 70-30 रहेंगे, ज़ड़े उतर हेंगे लाइक सकती रहेंगे, लेकिन अगर वही differences आपके गंती से 90-10 80-20 ratio होएंगे, तो detachment हो जाएगी बेज़िएर पूरा change हो जाएगा और relationship में emotional detachment हो जाएगी emotional detachment पहली stage है किसी भी relationship के break होने की थर्ड, इसके अंदर principles principles क्या होते है principles हम life के साथ-साथ बनाते है कुछ principles हम time के change कर लेते है बड़ा असान से example समझाता हूँ आपको मैंने principle बनाया महलो एक बच्चा है, वो क्याता है मैंने principle बनाया, मैंना तो लिंग मारू हूँ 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 क्योंकि उसको बड़ा confidence से अच्छी तियारी कर रहा है आप बस गया हो जिस दिन उसका paper था वो तियारी जो करके रहा हूँ उसकी बड़ाए लेक्टरा ने कुछ और question पुछी है बाजवाले को सब पुछाता है और वो देख सकता है principle कब काम करता है? जब आपके पास opportunity हो और आप यूद नपरो और फिर भी अगर उसने नकल नहीं मारी तो वो उसका principle है और अगर उसने adjust कर लिया चलने दो बाए तो हम ऐसी adjustments बहुत करते हैं principle को flexible बनाते है लेकिन ये emotional detachment हो जाती है अगर आपके basic principles कहीं उस person से नहीं मिलते है जो आपका counterpart है तो आपको mismatch को match match में convert करना पड़ेगा तभी आपकी relationship को आप बचा पाएंगे save कर पाएंगे और उसको continuity long life में convert कर पाएंगे तो अब आपको समझ आ गया कि मैंने क्या बोला तीन चीजें पहली interest values and principle अगर ये तीनो 60-40 की ratio तक चलगी आपकी adjust हो गए तो relationship टिका रहेगा और अगर adjust नहीं होई तो problematic area शुरू हो जाएगा